नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel AB tech में। दोस्तों 28 अप्रैल शाम की महत्वपूर्ण खबरें जान लेते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की। सबसे पहले बात करेंगे corona update को लेकर के। तो दोस्तों इंडिया में कुल मिलाकर के अब तक उनतीस हज़ार नौ सौ चौहत्तर केस हो चुके हैं, जिसमें से पंद्रह सौ चौरानवे केस पिछले 24 घंटों में आए हैं। वहीं पर नौ सौ सैंतीस लोगों की अब तक डेथ हो चुकी है। बात करते हैं उत्तर प्रदेश की, तो उत्तर प्रदेश में दो हज़ार तैंतालीस केस हो चुके हैं, इकतीस लोगों की कुल मिलाकर के डेथ हो चुकी है। तो कोरोना में संक्रमितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। सभी से गुजारिश है कि आप लोग जो भी गाइडलाइंस हैं उनका अच्छी तरीके से पालन करें। कोरोना महामारी से निपटने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार हो या भारत सरकार हो, हर संभव कोशिश कर रही है। इसीलिए डेली कोरोना की अपडेट की समीक्षा की जाती है माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के द्वारा। आज भी समीक्षा की गई और समीक्षा में जो कुछ महत्वपूर्ण दिशा निर्देश दिए गए उसके सामने आप लोग नोटिस देख पा रहे होंगे। 28 अप्रैल 2020 की ही ये लेटेस्ट अपडेट है। तो देख लेते हैं कौन-कौन से महत्वपूर्ण दिशा निर्देश दिए गए। सबसे पहले तो मुख्यमंत्री ने कहा है कि लॉकडाउन का सख्ती से पालन कराएं सभी अधिकारी, ठीक है। दूसरा ये है कि कोरोना संक्रमण की प्रत्येक चेन को तोड़ना है। मुख्यमंत्री ये कोशिश कर रहे हैं कोई भी चेन रह ना जाए, उसको तोड़ा जाए, क्योंकि जब तक चेन नहीं टूटेगी तब तक संक्रमितों की संख्या को कंट्रोल करना बहुत ही मुश्किल टास्क होगा। इसलिए सबसे पहले कोरो-, मतलब कोरोना की चेन को तोड़ना जरूरी है। वहीं पर जिलाधिकारी और मुख्य चिकित्सा अधिकारियों एल वन, एल टू तथा एल थ्री कोविड चिकित्सालयों, शेल्टर होम और क्वारंटीन सेंटर का निरीक्षण करें। मतलब इनको दिशा निर्देश दिए कि निरीक्षण करें। वहीं पर सैंपल लेने वालों को प्रोटोकॉल के अनुस-, अनुरूप प्रशिक्षण प्रदान किया जाए, ठीक है। अब यहाँ पर एक महत्वपूर्ण अपडेट है जो निकल के आई है। ग्रीन जोन तथा ऑरेंज जोन में अनुमन की, की जाने वाली गतिविधियों के लिए कार्य योजना बनाई जाए। जहाँ जहाँ पर ग्रीन जोन है, जहाँ पर ऑरेंज जोन है, यहाँ पर कुछ गतिविधियाँ शुरू कराई जाएंगी, उसके लिए कार्य योजना बनाए जाने के दिशा निर्देश दिए गए हैं। आप लोग जानते हैं 3 मई से लॉकडाउन का सेकंड फेज खत्म हो रहा है और 3 मई के बाद जहां ग्रीन जोन है, ऑरेंज जोन है, वहां पर काफ़ी कुछ कार्य शुरू हो जाने की संभावना है, तो उसके लिए दिशा निर्देश दिए गए हैं, ठीक है। उसी के तहत यहाँ पर यह भी दिया गया है कि प्रत्येक जनपद में 15,000 से लेकर के 25,000 क्षमता के क्वारंटीन सेंटर तथा आश्रय स्थल की व्यवस्था की जाए। प्रयागराज से भेजे जा रहे प्रतियोगी छात्र छात्राओं को स्वास्थ्य परीक्षण करवाया जाए। ये एक महत्वपूर्ण यहाँ पर बात निकल के आई है। आप लोग जानते हैं कल से प्रयागराज के जितने भी विद्यार्थी हैं वो सब भेजे जा रहे हैं अपने अपने ज़िलों में, तो उनका स्वास्थ्य परीक्षण करवाया जाएगा, इसके भी दिशा निर्देश दिए गए हैं, ठीक है। स्वास्थ्य परीक्षण में पहले तो स्क्रीनिंग होगी, जहाँ भी जाएंगे, जिस जिस ज़िले में जाएंगे वहाँ पर स्क्रीनिंग होगी। स्क्रीनिंग के बाद अगर किसी को लगता है कि ये इसमें संदेह है तो हो सकता है उनका चेकअप भी करवाया जाए। और होम क्वारंटाइन तो करना ही करना है, ठीक है। ज़रूरत पड़ी तो जो सरकार की तरफ से क्वारंटाइन सेंटर बनाए गए वहाँ पर भी आप लोगों को जाना पड़ सकता है, ठीक है। तो काफ़ी कुछ यहाँ पर अपडेट निकल के आई है। वहाँ पर एक अपडेट और है, तीन मई 2020 के पश्चात औद्योगिक इकाइयों को किस प्रकार शुरू किया जाए इसके लिए भी कार्य योजना बनाए के जाने के निर्देश दिए गए हैं, ठीक है। तीन मई के बाद काफ़ी कुछ औद्योगिक इकाइयाँ शुरू कराने जाने की तैयारी है। वहीं पर दोस्तों उत्तर प्रदेश में लोक सेवा आयोग के माध्यम से होने वाली तीन बड़ी भर्तियों को संकट के बादल मंडरा रहे हैं बड़ी भर्तियों में कि ये जो परीक्षाएं जून में होनी है, अब ये अभी तक इसके बारे में कुछ भी स्पष्टीकरण नहीं आया है। प्रतियोगी छात्र मांग कर रहे हैं कि इन परीक्षाओं को रद्द किया जाए यानी पोस्टपोन्ड किया जाए। तो कौन-कौन सी परीक्षाएं हैं? पहली परीक्षा जो है वो है सात जून को हो रही है परीक्षा, इसका नाम है सम्मिलित राज्य अभियंत्रण सेवा सामान्य विशेष चयन भर्ती 2019, सात जून को प्रस्तावित है। दूसरी भर्ती है पीसीएस 2020 प्रीलिम्स एग्जाम जो कि इक्कीस जून को प्रस्तावित है। और तीसरी भर्ती है उद्योग विभाग की, ठीक है, सहायक प्रबंधक गैर तकनीकी स्क्रीनिंग परीक्षा 2016, ये परीक्षा जो है 30 जून को प्रस्तावित है। ये तीनों परीक्षाएं दोस्तों जून में होनी है और उत्तर प्रदेश सरकार ने घोषणा किया है कि 30 जून तक किसी भी प्रकार से सामुदायिक, सामुदायिक गैदरिंग नहीं होगी, भीड़ भाड़ इकट्ठा नहीं होगी, जितने भी सामुदायिक कार्यक्रम है वो सब बंद रहेंगे, ठीक है। तो इसी के चलते जो छात्र के संघर्ष समिति के मीडिया प्रभारी हैं उन्होंने कहा है कि ये जो परीक्षाएं हैं इनको फ़िलहाल स्थगित किया जाए। वहीं पर दोस्तों राजस्थान की एक बड़ी भर्ती आरपीएससी स्कूल लेक्चरर 2018 का भी एग्ज़ाम 11 से 14 मई को प्रस्तावित था, तो इस परीक्षा को फ़िलहाल स्थगित कर दिया गया है, ठीक है। 28 अप्रैल की लेटेस्ट अपडेट है ये, और ये जो परीक्षा है फ़िलहाल अब नहीं करवाई जाएगी और नई डेट के बारे में कोई भी घोषणा नहीं की गई है। जल्द ही नई डेट के बारे में घोषणा की जाएगी तो उसको आने वाले वीडियोस के थ्रू आपको सूचित किया जाएगा, ठीक है। तो ये भर्ती फिलहाल पोस्टपोन्ड हो गई है। अगली अपडेट की बात करते हैं तो सीबीएसई बोर्ड को लेकर के अपडेट है। सीबीएसई बोर्ड के जितने भी स्कूल हैं उनमें प्रमुख विषयों का जो पाठ्यक्रम है, कोर्स है, वो कम किया जाएगा। अब कौन-कौन से ये पाठ्यक्रम है, विषय हैं जिसमें कम किया जाएगा, तो बोर्ड की ओर से इसमें बताया गया है कि ग्यारहवीं और बारहवीं की अगर बात करते हैं तो जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, कंप्यूटर साइंस, अर्थशास्त्र, इंग्लिश कोर, भौतिक विज्ञान और गणित के कुछ यूनिट इसमें शामिल हैं जिनको कम किया जा सकता है, ठीक है। इस पर सुझाव मांगे गए हैं।
वहीं पर नौवीं की बात करते हैं तो नौवीं में है जो English language and literature, Hindi A, Hindi B के कोर्स के कुछ पाठ और दसवीं में सामाजिक विज्ञान के कोर्स में कुछ बदलाव किए जाएंगे। इसके लिए सभी स्कूलों से, शिक्षाविदों से सुझाव मांगे गए हैं, ठीक है, और निजी स्कूलों से भी सुझाव मांगे गए हैं। अगली अपडेट की बात करते हैं तो लॉकडाउन 3.0 3 मई के बाद प्रस्तावित है और संभावना ये है, संभावना क्या पूरी पूरी तरीके से बात न्यूज़ में आ चुकी है कि 3 मई के बाद भी स्कूल कॉलेज नहीं खुलेंगे, बस ट्रेनें भी नहीं चलेंगी। यहाँ पर दिया गया लॉकडाउन 3.0 में अपेक्षाकृत राहत के बावजूद शैक्षणिक संस्थान, शॉपिंग मॉल, धार्मिक स्थल, सार्वजनिक आयोजन व परिवहन 3 मई के बाद भी नहीं खुलेंगे। फैसला इस हफ्ते के अंत तक हो सकता है, ठीक है। तो ये अपडेट है। अगर अंतिम अपडेट की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर अपडेट है मानव संपदा की वेबसाइट को लेकर के। दोस्तों शायद आप लोग मानव संपदा की वेबसाइट के बारे में ना जानते हो तो आपको बता दें, जितने भी कर्मचारी हैं, चाहे वो प्राइमरी टीचर हों, जूनियर टीचर हों या इंटर कॉलेज टीचर हों या डिग्री कॉलेज टीचर हों, ठीक है, यहाँ तक कि उत्तर प्रदेश के कोई भी कर्मचारी हो, सभी कर्मचारियों का डाटा इस वेबसाइट पर फीड कराया गया था, ठीक है। तो अब सरकार ने कहा है कि बेसिक में यानी प्राइमरी जूनियर में जो ऑनलाइन ट्रांसफ़र होंगे उन्हीं शिक्षकों का किया जाएगा ट्रांसफ़र जिनका डाटा इस वेबसाइट पर फीड होगा। कहने का मतलब कर्मचारियों का पूरा डाटा इस वेबसाइट में फीड कराया जा रहा है। भविष्य में जो कुछ भी काम होंगे, जैसे आप लोगों का ट्रांसफ़र है, सैलरी वगैरह है, एसीपी है, सारी चीज़ें ऑनलाइन की जाएंगी। तो यहाँ पर दोस्तों सभी कर्मचारियों से कहा गया था कि अपना अपना जो डाटा है वो चेक कर लें, और चेक करने के बाद एक फॉर्म था उसमें भरना था कि आपका डाटा सही है गलत है। तो ये वेबसाइट अभी तक चल नहीं रही थी, बहुत परेशानी कर रही थी लोगों को, चेक नहीं कर पा रहे, कुछ भी खुल नहीं रहा था यहाँ पर। तो इस वेबसाइट को अपडेट किया गया है, ठीक है, तो मोस्टली अपडेट हो गया, लेकिन कुछ चीज़ें अभी भी अपडेट हो रही हैं। तो ये वेबसाइट, इस वेबसाइट पर जाकर के आप लोग चेक कर लीजिए। काफ़ी कुछ वेबसाइट चलने लगी है, लगभग 95% वेबसाइट चलने लगी है, 5% अभी भी इसमें काम बाकी है, लेकिन अपना डाटा आप लोग चेक कर सकते हैं। डाउनलोड करने का हो सकता है ऑप्शन अभी आपको ना मिले तो कोई दिक्कत नहीं, वो शाम तक या रात मतलब कल तक आ जाएगा, तो आप लोग इसको अच्छे से चेक कर लीजिएगा। ये हो गई दोस्तों पूरी अपडेट। आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। इसी तरह के अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। धन्यवाद।